नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपको बता दें कि 25 मई के शुब दश बजेशे ज्या दोसों यहश में से बगवान स्री गरेशी के सिर्बाशे आपके जुनकाल में बड़े चुमतकार होने वाले हैं ज्या दोसों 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 आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहश में बुद्वार का दिन होगा और जोतिर शास्त में बुद्वार का दिन बगवान श्री गरेशी का दिन होता है और दोसों ये शुमी बगवान ग्रेश जीक एश्रबाश्री गरों की बहुती शुविश्तिती बनने वाली है जिनके कारण दुदलव शुईयों का निर्मान होगा और ये शुमी आपकी जोन की आपकी कश्टें श्माप तो हने वाली है दोसों आपको बिदा दें कि बगवान श्रीक ग्रेश जीक एश्रबाश्री आपके जीवन काल में येसमे कुछ येसे ही बड़ी घट्णाए होने वाली है कुछ येसे ही बड़ी बड़ी परिवर्तन होने वाले हैं जिन से आपका मन बहुत ज्यादा पट्शन रहेगा जिया दोसों ये कहें तो ये श्रमे मगवान श्री ग्रेश जीक एश्रबाश्री बहुत ये अच्छा श्रमे रहने वाले हैं जिया दोसों तो दोसों येसे में आप विड़ी को बिल्कुल भी मिश्ना करें और शुरू से लिकर अंतर तक जरूर देखें क्योंको दोसों इनमें आप शबी महत्पुन जान करने को जानेंगे कि ये श्रमे बदलते गरों के चाल के शार साथ आपको किन की चित्रों को लेकर शाल दाने ने होंगे कौन शे कारें आपके लिए भाग शाले होंगे और किने चित्रों में कारे करने चिए आपको लाव की प्राप्ति होगी बगवान श्री गनेश जी कैसी बाद श्री आपकी जूनकाल में कौन से शुदार होंगे गर के माहर में और पारे उजुन में क्या क्या इस्ततियां शुदरने वाली है तो दोस्तों अंत तक देखेगा उशी पहले दोस्तों जो भी अग्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जैन श्री गनेश जी लिखेगा गुरु जी का और भगवान श्री गनेश जी का श्री धासर बात प्राप करेगा तो दोस्तों जरूर लिखेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सबस्क्राइब कर लें शाती बेल आइक को प्रेश करके और पर्श लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहर हम करते हैं दोस्तों यश्मी बहुत ती महत्पूर्ण शमाचाल मिलने से आत्मे गोरभानों तो गुरूप से आप अधिक ससक्त महसूस करेंगे इसलिए दोस्तों आपको बतादें कि यश्मी आप शबी रुके वे कामों को पूरा करने के लिए अपनी पूरी महनत लगा दिजिए आर्थि गुरुकावटें भी यश्मी दूर होंगी इसके साथ दोस्तों यश्मी अगर आपकी श्रावधने को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी मन में कुछ अनुहनी होनी यसी भय और उदासी रहेगी अपने इस नकार्तम को वयवाब पर आपको नियंतर रखना चाहिए वरना ये वयवार आपको नुक्षाम करा शक्ती है दोस्तों आपको बता दें कि दूसरों की फीजुल बातों को बज़र अंदाज करें तो दाश्मी को वियस्त रखें इसको बना दोस्तों ये जो आपके लिए शमी होंगे आपको बता दें कि मन में ताजगी और उत्सा होने की वज़ेशे आप नई काम की शुरुआत करते जाएंगे जिया दोस्तों जो काम अभी तक अटके हुए थे उसको पुरात करने के प्रतन भी आपके दोवरा ये जाएंगे घर में शुक सांती बने रहने के लिए आप अपने प्रतनी भी बढ़ा सकते हैं तोस्तों अध्यात्मिक बातों को नई शीरे से शिखने की रूची भी यश मैं आपके अंदर फिर से जागजाएगी एपनी परतिबा और छंताओं को और अधिक निखालने का प्रयाश करें शमाज में अभी आपकी छवी और अधिक बढ़ेगी आपको बता दें कि आई के शंसाद्रों में कुछ कमे भी याश में आ सकती है प्रत दोस्तों खर्चे बरकार रहेंगे आपको बता दें कि दुसरों की बातों में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते चचेरे बेन भाईयों से अपने शमन्दों को और अधिक बहतर बनाने का प्रयाश करें दोस्तों यह आपके लिए उत्तम शावद होंगे इश्क प्राहत दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होगे आपको बता दें कि भूत काल से समदित बातों को याद करके उनके दोरा मिली शीक को यह शमय अपनाया जा सकता है और आप यह शमय जो है अधिक शमय जो है आत्मे परिक्षन करने में भी लगाएंगे जिसके वज़ेशे आपको अपने वर्ताव और और लोगों का आपके परती वर्ताव दोनों के बारे में जागरूता मसूल होगी इसको प्राहत दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि शमय की चाल आपके पक्ष में ही होगी अपने योजनाओं को किर्यानवित करने का उची समय होगा काफी लंबे श्मेश से चल रही किसी परिशानी से आपको मुक्ती प्राप्त होगी बैतर कार्प्रणाली के वज़ेशे लोगों के श्रंग्च आपकी पर्षंचा के आप पात्र भी मनेंगे इसको परांदी दोस्तों यश में आपको बता दें कि कुछ पर्ति द्वेंदी भी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकात्म वातारण भी उत्वपन कर सकते हैं जहां दोस्तों घर के बड़े बुजर्गों की शला और अन्बहों को यश में आप बिल्कुल भी नतरंदाज ना करें यह आपके लिए बहतर शाविद होंगे श्वमी करुशार अपने वायवार में भी आपको बदलाव लाना ज़र्य होगा इसको प्राहं दोस्तों यह आपके लिए आपके लिए समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें कि आपके दुवारा कही बातों के वज़र्य शे मित्र परिवार में विवाद या फिर बाद विवाद की श्तिती भीत्पन हो शकती है इसलिए दोस्तों अपने शब्दों का परियोग शमल कर ही करें खास कर जब बात दूसरों से समधी तो मन में आरे अलग-अलग विचार के कारण यश में जो है करता बनाई रखना आपके लिए थोड़ा सा कठीन भी हो शकता है इसको ब्राम दोस्तों यश में आपके दिन जर्या के लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बदा दे कि दोस्तों और निकट समन्दियों के साथ संपरकों को और अधिक मजबुत करें आपको अवशी नई उप्लब्दियां प्राप्त हो शकती है धर के निवेश पर भी अधिक ध्यान दे दोस्तों यश में लाबदाय गरह गोचर चल रहा है इसको आप भरपूर से दिप्योग करें इसको प्राप्त दोस्तों यश में कभी-कभी आपके वाईवार में चिटी-चड़ा पन और गुश्चा आपको अपने लक्ष से भटका सकता है तो दोस्तों अपनी इन कम्यों का जोए सुधार करना आपको जरूरी होगा अपने किशी भी युजणा पर कारी करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह से पूरी जनकारे अवश्य ले लें दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही महत्पूर शाविद होगी इसको प्राण दोस्तों ये शमें आपके लिए जसे महोंगे आपको बता दें कि आप अपनी एकचा सकती को बढ़ा कर काम से सम्मधित बातों में प्रगती प्राप्ट करने की कोशिश करेंगे आपको अपनी भावनतों को बातों के बारे में अधिक जागरूता भी ये शमे महसुस होगी जिनके कारण खुद को बहत्रिन बनाने के लिए आपके प्रत्न भी ये शमें बढ़ सकते हैं दोस्तों जब बात मारशिक स्वास्त की हो तो दोस्तों दूसरों की मदद लेना आपके रिए आवश्य होगा। इशकुप bessण ढूसरों ये इश्म में अगर आपकी केरेर के लोकर बात करने अर्थात आपके वशी आईए की तो दोस्तों ये इसम किसी खास इंसान की सला और म फ्रवाई शाय के लिए अनुकुल रहेंगी परंतो अपनी समध्य को किसी अंजान व्यक्ति के साथ भिलकुल ना करें तो यह आपके बहुत थी महत्पुर शावित होंगे किसी भी और शाविकारियों में पक्के विल का उपयों करना आपके वह बहुत होगे इसको प्राहत दोस्तों ये जो समय होंगी शरकर्मियों के साथ मेल मिला बढ़ाना आपके लिए आउश्यों होगा इनसे दोस्तों जो भी शरकर्मिय है मल लागा कर कारे करेंगे इसको प्राहत दोस्तों ये जो में कारे शितर में कोई भी निदले अकले ना ले टीम वर्क बना कर काम करना येश में आपके लिए उचित रहेगा इसले दोस्तों वयशा उत्तम रहेगी और नोकरी पेशा वेत्ति किसी सरकारी मामले में भी येश में फंस रगते हैं इसलिए दोस्तों जो भी नोक्री पे साथ जाता कें येश में आपको शावधा रहना अतियाँशो होगा तो दोस्तों येश में आपके बिल्कुल भी लब रवाही ना परते इसको प्रणा दोस्तों येश में आपके केरेट के लिए जो समयोंगे कि आपके विशाय के लिए दोस्तों आपको बता दे कि कोई बड़ा ओडर भी मिलने की संभूना बन रही है किसी उच्छे दिकारी का सयोग आपके कारियों में मन मुताबि शब्लता भी परदान करेगा दोस्तों प्रोडक्शन संबंदिक कारियों में कुछ कमी भी आशकती है सरकारी सुवात और लोगों के उपर काम का बोज भी यश में बढ़ सकता है यानि यश में आपको अपर टाइम भी करना पड़ सकता है लेकिन दोस्तों इसका फायदा आपको बाद में जाकर मिलेगा इसको पराद दोस्तों यश में आपकी लव लाइफ के लिए अर्थात बिवाईक ते जिवन की तो दोस्तों यश में विवाईक ते जिवन में उच्छी समाज़त बना रहेगा प्रेम शंबनों में भी प्रगरता आएंगी तदा रोमेंटिक महौल भी यश में बनने वाले हैं इसको पराद दोस्तों यश में आपके लव लाइफ के लिए इसको पराद दोस्तों यश में आपके लिए जिवन के लिए समौँगे आपको बता दें कि विवाईत समधों में कुछ समय से चल रही तनाव को आपसे समझ से दुवारा सुलजाने का प्रयाश करें इसी दोस्तों समधों में सुधार आएगा घर का बातरण भी पुना सु दूखद और मदूर हो जाएगा इसको पराद दोस्तों यह में आपके लिए जिसमोंगे आपके पारियुनिक जिवन के लिए समोंगे दोस्तों आपको बता दें कि वैस्ता के बावजूद भी आप अपने जिवन को भी शमय देंगे जिसके विज़शे आपसी समधों तथ शुखद पूर्ण बातावरान बना रहेगा इसको प्राद दोस्तों यह में अगर आपकी स्वाथ को लेकर बात करता तापकी है तो दोस्तों यह में किसी परकार की अलर्जी होने की त्यतिव भी बन रही है वर्तमान मौसम से अपना बचाओ करें यह आपके बहतर होंगे आपको बता दें कि दोस्तों यह में मौसमी बारियां आपको पैशान कर सकती है लपरवाही ना बरतें और दोस्तों यह में वयाम और योगा के लिए अपना शमय जरूर नहीं कालें दोस्तों यह आपके हैल्थ के लिए बहतर होंगे इसको प्राद दोस्तों यह में आपके श्वास्त के लिए बहतर शाविद होंगे इसको प्रांद तो गैस और एस्टेटी की परिशानी जिनको है यह उनकी परिशानी बढ़ सकती है खान परता दिंचरिया में अत्यदिक श्यम रखना आपके लिए जरूरी होगा तो दोस्तों इन सभी बातों का ख्याल करें यह श्यम भी इन परता दिंचरिया में अको भी बाता दिंचरिया में जारी होगा ह।